आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस सवाल में हमारे पास 0.1 मोलर एक्वस सॉल्यूशन दे रखा है MgCl2 का एट 300 केल्विन और उसका जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो 4.92 atm है। तो हमसे पूछा गया है कि परसेंटेज आयोनाइजेशन ऑफ salt कितना हो रखा होगा। तो हम देखते हैं इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। सबसे पहले हम क्या जानते हैं, यहाँ पे कंसंट्रेशन दे रखा है सॉल्यूशन का 0.1 मोलर है, ठीक है। टेम्परेचर हमारे पास कितना है, 300 केल्विन दे रखा है। पाई ऑस्मोटिक प्रेशर है जो कि है 4.92 atm, ठीक है। अब हम जानते हैं कि पाई जो होता है वो क्या होता है, आई सी आर टी होता है, क्योंकि यहाँ पे आयोनाइजेशन हो रहा है। तो हम यहाँ से आई की वैल्यू निकाल सकते हैं, वो हो जाएगा 4.92 अपॉन कंसंट्रेशन कितना है 0.1, आर जो होगा वो हो जाएगा 0.082 इंटू टेम्परेचर है 300 केल्विन, ठीक है। तो आई की वैल्यू यहाँ से हम देख सकते हैं, आई जो आएगा यहाँ से हमारे पास वो आ जाएगा 1.99। ये हमारे पास वेंट हॉफ फैक्टर आ गया। अब हम जानते हैं कि वेंट हॉफ फैक्टर निकालने का जो फॉर्मूला होता है इक्वेशन से वो क्या होता है, one plus N minus one into alpha होता है, ठीक है। अब ये एन की वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि MgCl2 जो है वो किस तरह से आयोनाइज होता है। वो आयोनाइज होता है M G two plus plus two C L minus के फॉर्म में। तो यहाँ से हम देख सकते हैं नंबर ऑफ पार्टिकल्स जो होगा वो हमारे पास कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। ये टू और एक वन, मतलब एन जो हो जाएगा वो थ्री हो जाएगा। तो हम यहाँ से अल्फ़ा की वैल्यू निकाल सकते हैं। वो अल्फ़ा क्या हो जाता है, अल्फ़ा होता है I minus one upon N minus one. तो आई कितना है one point nine nine minus one upon N कितना है थ्री माइनस वन। तो यहाँ से अल्फ़ा हम देख सकते हैं, अल्फ़ा जो आएगा वो हमारे पास ज़ीरो पॉइंट फोर नाइन आ जाएगा। कहने का मतलब है 49% आयोनाइजेशन हो गया है। तो इससे हम देख सकते हैं हमारा कौन सा पार्ट सही होगा, ए पार्ट जो है ये हमारा सही होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।